नारायण। आज के समय में एक बड़ा ही यक्ष प्रश्न हम सभी लोगों के समक्ष उत्पन्न हो गया है और वो ये यक्ष प्रश्न है कि क्या गर्भवती महिलाएँ भगवान शंकर का पूजन, यजन, अर्चन, वंदन कर सकती हैं? बहुत सारे लोग अपनी बहुत सारी शंकाओं को लेकर के यहाँ आते हैं और उनके बारे में एक किंवदंती, एक कहानी एक प्रचलन में है और वो कहानी ये है कि गर्भवती महिला जब भगवान शंकर का दर्शन करने के लिए जाती है तो वह उनकी गले में विराजमान या भगवान शंकर के जो स्वरूप में विराजमान जो सर्प देवता हैं, जो नाग देवता हैं, वो अंधे हो जाते हैं। बड़ा ही हास्यास्पद लगता है, बड़ी हँसी सी आती है कि भगवान शंकर जो मृत्यु के कालों के भी महाकाल जो देव देवत्व हैं, क्या उनके गले में पड़ा हुआ वह सर्प इतना साधारण सा है कि वह गर्भवती महिला को देख करके अंधा हो जाता है? तो ये केवल और केवल मिथ है, मिथक है, एक केवल और कल्पनाएँ हैं और इसके परे कुछ नहीं। मैं इसको ये कहूँगा, किसी भी शास्त्र में, किसी भी पुराण में, किसी कहीं पर भी ये नहीं लिखा है कि गर्भवती महिलाएँ भगवान शंकर का पूजन नहीं कर सकती हैं। बिल्कुल कर सकती हैं, अवश्य कर सकती हैं, बल्कि मोक्ष को प्रदान करने वाला, हर मनोकामनाओं को देने वाला, हर प्रकार का देवत्व धारण करने वाला, हमको सब चीज मनवांछित देने वाले, अगर कोई देवता देवादिदेव अगर है तो वह महादेव है। तो बिल्कुल कर सकती हैं, इसमें कहीं से भी कोई शंका मत करिए आप लोग, आप निश्चित जाकर के करिए। हाँ, एक सबसे प्रमुख बात है कि गर्भवती महिला कब तक भगवान, कब भगवान शंकर का पूजन कर सकती है, ये एक व्यवस्था दी गई है। और इस व्यवस्था प्रणाली के पीछे बड़ा सुंदर सा एक भाव दिया गया है। मैं आज उस भाव को स्पष्ट करता हूँ कि पहले हमारे भगवान शंकर के जो मंदिर होते थे, वह मंदिर निर्जन स्थल पर होते थे, जंगलों में होते थे, पहाड़ियों पर होते थे। उन मंदिरों में बहुत ही भीड़ होती थी, तो कहीं गर्भवती महिला को, कहीं गर्भवती महिला को किसी प्रकार का उसके गर्भ को नुकसान ना हो, उसके गर्भ को कोई कष्ट ना हो, इसलिए ये हमारे यहाँ पर व्यवस्था कर दी गई कि भाई गर्भवती महिला को पूजन करने से ही रोक दो तो वह भगवान शंकर के दर्शन करने या पूजन करने नहीं जाएगी। अब प्रश्न यह उठता है कि वह कब तक कर सकती है। तो यहाँ पर बड़ा सुंदर सा भाव है कि कोई भी गर्भवती महिला जब तक वह शुद्ध काल में है, जब तक वह शुद्धिकरण को धारण करती है, जब तक वह शुद्ध रहती है, तब तक वह कर सकती है। अर्थात जब तक उसको मासिक, जब तक उसको रक्तस्राव ना हो, उसको ब्लीडिंग ना हो, उसको व्हाइट डिस्चार्ज ना हो, किसी प्रकार की कोई और अशुद्धि ना हो, तो वह निश्चित कर सकती है। और ये सारी अवस्थाएँ और ये सारी व्यवस्थाएँ लगभग दो से तीन महीने, चार महीने के गर्भ तक रहती हैं कि महिलाएं जितनी भी हैं हमारी गर्भवती मातृशक्तियां, वह इस शुद्धिकरण को धारण करती है। इसके तत्पश्चात कहीं कहीं कुछ महिलाओं को शायद ब्लीडिंग हो जाता है, शायद कहीं पर कोई रक्तस्राव इत्यादि की जो व्यवस्थाएं बन जाती हैं, व्हाइट डिस्चार्ज की व्यवस्था बन जाती है, तो ऐसी स्थिति में वह पूजन ना करें, लेकिन भगवान शंकर का दर्शन कर सकती है, उसमें कहीं कोई किंतु परंतु नहीं है। भीड़ से बचिए और भगवान शंकर का यजन अर्चन वर्णन करिए। आशा है आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो, कृपया आगे शेयर जरूर करें। जय सनातन।